Hello friends, how are you? I think all are fine. So हमने ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर वाली जो यूनिट है वो स्टार्ट कर दी है आज से। आज हम करेंगे ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर वाली यूनिट, उसके बाद इसके जो एमसीक्यू होंगे वो करेंगे। तो काफ़ी अच्छे से आपको समझना है, एक एक पॉइंट को अगर अच्छे से समझोगे तो फिर देखना आप मैजिक, आप जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे उनका इजीली आंसर दे पाओगे। तो first of all organisational behaviour क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर दो वर्डों से बना है, organisation plus behaviour. It means organisation के अंडर जो भी पर्सन है, क्योंकि एक एम्प्लॉय से तो ऑर्गेनाइजेशन हो नहीं सकती, तो जो इंडिविजुअल है उनका क्या होता है, ग्रुप होता है। उनके बिहेवियर को जब हम स्टडी करते हैं तो वो हमारा क्या बन जाता है, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर। इसके लिए हमने किस डेफिनेशन को लिया है, पी रॉबिन्स ने क्या दी थी definition, it is a field of study that investigates the impact that, that individual group and structure have on behavior within organization for the purpose of applying such knowledge towards improving an organization effectiveness. इस चीज को जरूर ध्यान में रखिएगा। हर एक जब भी आप कॉमर्स का कोई भी टॉपिक करोगे वहाँ पे कोई भी काम हो वो एफिशिएंस और इफेक्टिवनेस तरीके से होना चाहिए, ये पॉइंट जरूर ऐड कीजिएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, फील्ड ऑफ स्टडी, क्या स्टडी की जाती है कि impact individual group and structure, यानी कि इंडिविजुअल का एंड ग्रुप का बिहेवियर स्टडी किया जाता है कहाँ पे, विद इन ऑर्गेनाइजेशन, किसमें, ऑर्गेनाइजेशन में। और मेन जो पर्पस होता है वो क्या होता है, knowledge towards improving on organisation effectiveness. क्योंकि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉयज वर्क कर रहे हैं अगर वो सेटिस्फाई होंगे तो हमारा ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगा, ग्रो करेगा। और मेन मोटिव हर एक चीज़ के पीछे क्या होता है, हमारा यही होता है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल है, जो ऑब्जेक्टिव है, ऑर्गेनाइजेशन को ग्रो करना, वो कंप्लीट कैसे होगा। तो उसी लिए, इसीलिए ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर क्या हो जाता है, एक इम्पोर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर में क्या स्टडी किया जाता है, इंडिविजुअल का ग्रुप एंड स्ट्रक्चर, कि वो किस तरह से बिहेव करते हैं, किसके अंदर, विद इन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। इस चीज को स्टडी किया जाता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन में जो वर्क है वो क्या हो सके, इफेक्टिवनेस हो सके। उसके बाद करते हैं features. सो, हम जो है अपनी जो प्लानिंग है वो क्या करके चल रहे हैं, साथ साथ आपका जो है ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों ही पेपर की तैयारी साथ साथ लेके चल रहे ताकि दोबारा से आपको नोट्स प्रिपेयर ना करने पड़े, क्योंकि हमने पॉजिटिव सोचा है कि भाई हमारे जो साथ जुड़े हुए हैं उनका एग्ज़ाम ज़रूर क्लियर होगा। तो जो features है वो इसकी क्या आएंगी, स्टडी ऑफ की Element. इसके अंदर क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है किन को, की एलिमेंट्स को। और की एलिमेंट्स की बात कही जाए तो की एलिमेंट्स इसके अंदर क्या होते हैं, man, group, environment, technology and जो स्ट्रक्चर है हमारे ऑर्गेनाइजेशन का, उन सभी को क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है। इसके ऊपर एक और नेक्स्ट जो है ये की Element अच्छे से करेंगे क्योंकि इनसे क्वेश्चन हमारा बनता है। उसके बाद है study related to human behaviour. जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर है इसमें क्या स्टडी किया जाता है, ह्यूमन का बिहेवियर स्टडी किया जाता है कि किस केस में कैसे ह्यूमन बिहेव करता है। जैसे कोई पर्सन ऐसा होता है जिसके लिए मॉनिटरीज वैल्यू क्या करती हैं, मोटिवेशन का काम करती हैं, और कोई एम्प्लॉयज ऐसा होता है जिसके लिए नॉन मॉनिटरी यानी कि अगर आप उसकी प्रमोशन कर देते हो तो वो उसको ज़्यादा मानता है, स्टेटस को ज़्यादा मानता है। और इसीलिए ताकि हम एम्प्लॉयज़ के बिहेवियर को जान सके, हम किसको स्टडी करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर को, कि उसको कैसे हम मैक्सिमम सेटिस्फाई कर सकते हैं। तो इसमें स्टडी किसकी की जाती है, ह्यूमन बिहेवियर की। उसके बाद है यूनिवर्सल एक्टिविटी। ये कैसी एक्टिविटी है, यूनिवर्सल एक्टिविटी है। It means इसको आप स्कूलों में, ऑर्गेनाइजेशन में, कॉलेज में, सब जगह इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। अब आप पूछोगे स्कूल में कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं। स्कूल में भी तो जो हमारा हेड होता है, जो लीडर होता है, it means principal होता है, वो ये देखता है कि किस तरह से कौन से टीचर को किस तरह से हैंडल किया जा सकता है, ठीक है। तो वो सारा हमारा किसके ऊपर स्टडी होती है, वो भी एक तरह से क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर होता है। और इसीलिए इसको रिलेटेड टू अप्लाइड साइंस कहा जाता है। क्यों? क्योंकि रियल लाइफ में इसको क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। इसके बाद जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर है ये क्या है, आर्ट एंड साइंस है। क्यों? क्योंकि इसमें दूसरे इंसान को हम क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, और जितना बेस्ट स्टडी कर पाएंगे वो हमारी क्या है, एक तरह से आर्ट ही है। और साइंस कैसे है, फिर उसको किस तरह से सेटिस्फाई करना है उसके लिए हम कुछ जो साइंटिफिक अप्रोच है वो यूज करते हैं। तो यह क्या कहा जा सकता है कि आर्ट और साइंस है। उसके बाद है यूज ऑफ इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच। इस चीज को जरूर ध्यान में रखिएगा।
ठीक है, इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच क्या है कि ये एक, इसके अंदर केवल एक सब्जेक्ट को स्टडी नहीं किया जाता, इसके अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट्स को स्टडी करके चलते हैं। क्यों? क्योंकि देखो इंटरडिसिप्लिनरी यानी कि अंतर विषयक, और इसीलिए मैंने इसका हिंदी में भी नाम लिखा है क्योंकि कई वर्ड ऐसे होते हैं जो कि हिंदी मीडियम वालों को नहीं समझ में आते। ठीक है, तो इसीलिए यूज ऑफ अंतर्विषयक अप्रोच। अंतर्विषयक का क्या मतलब है? इसके अंदर बहुत सारे विषयों को स्टडी किया जाता है, जैसे साइकोलॉजी है हमारा, उसके साथ साथ ह्यूमन, एक मिनट सॉरी, तो इसके अंदर क्या किया जाता है, बहुत सारे विषयों को स्टडी किया जाता है, यानी कि जैसे साइकोलॉजी है, सोशलॉजी है, तो बहुत सारे विषयों को स्टडी करने के बाद ही हम क्या करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के बिहेवियर को स्टडी करते हैं। रिलेटेड टू इन्वायरमेंट, ये इन्वायरमेंट से भी रिलेटेड है। क्यों इन्वायरमेंट से रिलेटेड है? क्योंकि जो ह्यूमन का बिहेवियर है वो उसके इंटरनल और एक्सटर्नल इन्वायरमेंट कैसा है, ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट डालता है, तो इसीलिए हमें उस चीज़ के बारे में भी इसमें पता करना होता है। उसके बाद है option number eight, sorry feature number eight, two dimensional process. Two dimensional process कैसे है? क्योंकि इसमें क्या किया जाता है, दोनों डायमेंशन से, दोनों तरफ से सोचा जाता है कि इंसान का जो ह्यूमन काम कर रहे, जो एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, उनका जो बिहेवियर है वो ऐसा क्यों है, इसके पीछे कौन-कौन से फैक्टर है, उसके बाद इसको किस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन के ग्रो के लिए इसके इस फैक्टर को यूज कर सकते हैं, ये इसके अंदर स्टडी किया जाता है। उसके बाद है objective of organisational behaviour. Organisational behaviour का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की वजह से ही फुलफिल होता है, क्योंकि हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करे, और वो ग्रो कब करेगी, जब जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं वो फुल सेटिस्फाई होंगे और अच्छे से वर्क करेंगे। न्यू कॉन्सेप्ट ऑफ स्टडी, ये न्यू कॉन्सेप्ट है स्टडी के लिए। क्यों है? क्योंकि जैसे मैनेजमेंट यूज किया जाता था, मैनेजमेंट का पूरा चैप्टर है, लेकिन मैनेजमेंट के लिए बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन अभी तक ये इतना ज़्यादा इसने ग्रो नहीं किया है, एक मैनेजमेंट का पार्ट बन के रह गया है, क्योंकि अभी तक ये एक न्यू कॉन्सेप्ट है, लेकिन आने वाले टाइम में ये भी मैनेजमेंट की तरह एक अलग सी अप्रोच होगी। ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच, ऑप्टिमिस्टिक का मतलब क्या होता है? आशावादी अप्रोच। आशावादी क्यों है? क्योंकि इसमें ये आशा रखी जाती है कि कि हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन में है उसमें कुछ ऐसे पर्सन हैं जिनको यदि फुल अपॉर्चुनिटी मिले, फुल उनको अगर इन्वायरमेंट मिले तो वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है। और इसी ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच की वजह से हम किसको स्टडी करते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल के बिहेवियर को, ताकि ये पता लगाया जा सके कि कैसे एम्प्लॉयज़ ग्रो करेंगे, कैसे कौन सा एम्प्लॉय किस चीज़ में किस डायरेक्शन में जा सकता है। उसके बाद है नॉर्मेटिव साइंस। नॉर्मेटिव साइंस क्यों है? क्योंकि इसके अंदर हम एक ह्यूमन के अंदर क्या स्टैंडर्ड्स बिहेव होना चाहिए इस चीज़ के लिए स्टडी करते हैं कि किस तरह से उसके अंदर क्रिएटिविटी को हम इंक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थी हमारी features ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद है level of organisational behaviour. Organisation का बिहेवियर का वैसे देखो तीन लेवल दिए जाते हैं, लेकिन ये फोर्थ भी कई बार आ जाता है, इसलिए हमने चारों को स्टडी किया है। Individual level, interpersonal level, group level और inter group level. It means जब हम ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करते हैं तो सबसे पहले जो उसका इंडिविजुअल लेवल है, it means उसका कल्चर कैसा है, वो किस सोसाइटी में रहता है, उसकी सोसाइटी कैसी है, यानी कि उसका जो साइकोलॉजिकल, सोशल, कल्चरल सभी फैक्टर्स को क्या किया जाता है, उसके इंडिविजुअल लेवल पर स्टडी किया जाता है। उसके बाद इंटरपर्सनल लेवल। इंटरपर्सनल लेवल का मतलब है कि जब हम कि ये पर्सन किसी दूसरे पर्सन के साथ, यानी कि कोई एम्प्लॉयज़ है वो मैनेजर के साथ आपस में कैसा बिहेव करता है, तो इस चीज़ को भी स्टडी किया जाता है कि अगर वो नेगेटिव करता है तो इसके पीछे क्या रीजन है और अगर वो अच्छा करता है तो इसके पीछे क्या रीजन है। तो इंटरपर्सनल बिहेव को भी क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है। उसके बाद है ग्रुप लेवल, कि ग्रुप जो बने हुए होते हैं, जैसे कि हमने करवाया भी था क्वालिटी सर्कल्स, तो इस तरह से जो छोटे और बड़े कई ग्रुप बन जाते हैं, इन ग्रुपों में उस पर्सन का, उस एम्प्लॉयज़ का कैसा बिहेव है, इस चीज़ को भी स्टडी किया जाता है। उसके बाद है इंटरपर्सनल ग्रुप, कि जब हम तो देखो बहुत सारे ग्रुप बन जाते हैं और ग्रुपों में आपस में क्या रहती है, खींचातानी रहती है, तो उन ग्रुपों के बीच के भी रिलेशन को क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है। तो it means जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर है ये कितनी तरह से स्टडी किया जाएगा, इंडिविजुअल लेवल पर जाकर देखेंगे, इंटरपर्सनल it means पर्सन एम्प्लॉयज़ के साथ किस तरह से, यानी कि जो मैनेजर है एम्प्लॉयज़ के साथ किस तरह से उसका बिहेव है, ग्रुप लेवल में ग्रुप के अंदर किस तरह से बिहेव करता है, और inter group level it means एक ग्रुप का दूसरे ग्रुप के साथ कैसा रिलेशन है, क्योंकि एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे छोटे बड़े क्या बन जाते हैं, ग्रुप बन जाते हैं। तो उन सभी के बिहेव को स्टडी करके तभी हम एक एम्प्लॉयज़ के, एक वर्कर्स के जो बिहेव है उसको अच्छे से स्टडी कर पाते हैं और ये देख पाते हैं कि ये किस तरह से कहाँ किस फील्ड में इसको जाना चाहिए, कहाँ पर इसको क्या दूँ मैं इसको कि ये मोस्ट सेटिस्फाई हो सके और हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन में है और बेस्ट वे में वो वर्क कर सके। तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी रहने वाली है, इसलिए प्लीज़ अगर आपको आपने पहले ये कर रखी है तो इनकी स्पीड जो है इंक्रीज़ कर लीजिएगा, ताकि कम टाइम में आप एक बार जो मेरा सिर्फ मकसद ये है कि एक बार आप सिलेबस में से निकल जाओ, ये ना रहे कि मेरा ये टॉपिक मैम आपने करवाया था और इसमें से ये पॉइंट रह गया। जो टॉपिक करवाएंगे वो कंप्लीटली करवाएंगे। तो element affected the organisation behaviour कौन कौन से, देखो ये एलिमेंट पूछे जाते हैं, पूछे गए थे इसीलिए मैंने इस, इनको यहाँ पे ऐड किया है। तो एलिमेंट कौन कौन से हैं जो अफेक्ट करते हैं ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर को, जो ये पॉइंट है इनको हम अलग से करेंगे, जो पर्सनैलिटी वाला करेंगे, मोटिवेशन, परसेप्शन। तो देखो एक पर्सन के और बिहेवियर को उसकी पर्सनालिटी भी क्या करती है, अफेक्ट करती है, उसका मोटिवेशन कैसा है, वो डीमोटिवेट तो नहीं हो गया है, इस चीज़ को भी हमने स्टडी करना, उसकी परसेप्शन भी कैसी है इस चीज़ के लिए, अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्स कैसे है, यानी कि रिसोर्स जो उसको चाहिए टाइम पर वो मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, अगर नहीं मिल रहे हैं तो उसका हमारे ऑर्गेनाइजेशन के प्रति कैसा बिहेव होगा, नेगेटिव होगा। एफिशिएंसी एंड एबिलिटी, उसके अंदर एफिशिएंसी है या नहीं है, कितनी उसके अंदर एबिलिटी है और कितनी का वो क्या कर रहा है, यूज कर रहा है। उसके बाद ग्रुप, तो ग्रुप भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर को क्या करता है, इफेक्ट करता है। कम्युनिकेशन सिस्टम कैसा है ग्रुप का, नॉर्म्स कैसे हैं, जो हमने रूल रेगुलेशन ग्रुप्स के बनाए हुए हैं वो ज़्यादा कठोर तो नहीं है, वो कैसे हैं, रिजिड हैं या फिर कैसे हैं हमारे बिल्कुल सिंपल हैं जिनको कोई भी यूज कर सकता है। इफेक्टिव लीडरशिप, जो लीडरशिप है ग्रुप की वो कैसी है, ये भी चीज़ अफेक्ट करती है, क्योंकि एक अच्छा लीडर ही हर एक चीज़ को क्या करके रख सकता है, जोड़ के रख सकता है, कोऑर्डिनेशन रख सकता है। लेकिन अगर लीडर ही अच्छा नहीं होगा तो कोई भी चीज़ इफेक्टिव वे में नहीं हो पाएगी। उसके बाद ये देखते हैं कि टेक्नोलॉजी, हमारी टेक्नोलॉजी कैसी है, जो करंट में चल रही है, न्यू टेक्नोलॉजी को यूज कर रहे हैं या फिर हमारी टेक्नोलॉजी ही ऐसी है जिससे एम्प्लॉय ग्रो नहीं कर पाते। तो ऑर्गेनाइजेशन के बिहेवियर को ये भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करती है, क्योंकि एक तो अगर हम वर्क करते हैं और दूसरी कंपनी में अगर कोई पर्सन वर्क करता है और वहाँ पर न्यू टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हैं और हमारे यहाँ घिसी पिटी टेक्नोलॉजी को यूज किया जा रहा है, तो उससे भी जो ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज़ हैं जो वर्क कर रहे हैं उनका बिहेवियर क्या होता है, अफेक्ट होता है। तो ये एलिमेंट है जो अफेक्ट करते हैं किसको, ऑर्गेनाइजेशन के बिहेवियर को। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, कि हमारा ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा है, इफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है, इफेक्ट ऑफ पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स के साथ हमारे कैसे बिहेव है, ऑर्गेनाइजेशन कल्चर कैसा है, ठीक है, ये चीज़ें भी हमारे किसको इफेक्ट करती हैं, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर को। उसके बाद इन्वायरमेंट, इकोनॉमिक इन्वायरमेंट कैसा है, पॉलिटिकल फैक्टर कैसे है, इकोनॉमिक फैक्टर कैसे हैं, पॉलिटिकल फैक्टर कैसे हैं, ये भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर के एलिमेंट को इफेक्ट करती हैं। तो इनको एक बार स्टडी करना था। उसके बाद एक बार इसकी प्रोसेस भी जान लेते हैं कि प्रोसेस क्या होती है, किस तरह से हम और ऑर्गेनाइजेशन में बिहेवियर को, पर्सनल या फिर ग्रुप के बिहेवियर को स्टडी करते हैं, उसके लिए हमें क्या प्रोसेस फॉलो करनी होती है। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो है knowledge and analysis of behaviour. सबसे पहले हम क्या करेंगे, बिहेवियर को एनालाइज करेंगे, उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। उसके बाद establishment of proper understanding of behaviour. अब हम क्या करेंगे, उसको जो हमने जाना है उसको अच्छे से समझेंगे, उसको स्टेबलाइज करेंगे कि भाई हाँ, ये नहीं है कि एक दिन एम्प्लॉय गुस्सा हो गया तो फिर उसको हमने ये मान लिया कि भाई इस एम्प्लॉयज़ का तो बिहेवियर ऐसा है। जी नहीं, उस दिन क्या पता क्या रीजन रहा हो, तो उस चीज़ को प्रॉपर वे में कई दिन तक हम स्टडी करेंगे, उसके बाद प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के बाद हम स्टेबलाइज करेंगे कि भाई इस, ये इस तरह का, इस टाइप का जो है ग्रुप है या इस टाइप का ये बिहेव करता है। Forecasting based on behaviour understanding. अब उसके बिहेवियर को अंडरस्टैंड करके हम क्या करेंगे, फोरकास्ट करेंगे, एस्टिमेट लगाएंगे, अजम्पशन लगाएंगे। Corrective measure according to need. अब उसकी नीड के अकॉर्डिंग पहले हमने क्या कर लिया, फोरकास्ट कर लिया कि भाई ये पर्सन इस तरह का बिहेव क्यों कर रहा है, क्योंकि इनके घर में फाइनेंशियल प्रॉब्लम चल रही है। अब हम क्या करते हैं, उसकी नीड के अकॉर्डिंग करेक्टिव मेजरमेंट करते हैं कि भाई इसको कैस-, किसकी रिक्वायरमेंट है, पैसे की रिक्वायरमेंट है। वर्क ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस। अब अपने ऑर्गेनाइजेशन में इफेक्टिवनेस वर्क करवाने के लिए हम उस चीज़ को क्या करते हैं, रेक्टिफाई करते हैं और फिर देखते हैं फीडबैक ऑफ प्रोसेस की अब हमारी जो काम की वर्क की फीडबैक कैसी मिल रही है, जो हमने स्टडी किया एक्चुअल में वही रीजन था या कोई अदर फैक्टर था इस चीज़ को। क्योंकि देखो बिहेव को स्टडी करना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन तो नहीं कह सकते, लेकिन बहुत ही डिफिकल्ट है, ठीक है। और ये भी एक क्वेश्चन में आ जाता है कि बिहेवियर को स्टडी करना नामुमकिन है, तो देखो, इस चीज़ को भी, हर एक चीज़ को, कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखिएगा। कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, ये है कि डिफ़िकल्ट है बट इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये थी हमारी ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की प्रोसेस, Element, features, लेवल्स और उसके मीनिंग्स, सभी को हमने अच्छे से क्लियर कर लिया है। I think आपको समझ में भी आ गया होगा। तो अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेशन में ज़रूर पूछिएगा और इसके जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मिलेंगे वो आपके साथ शेयर किए जाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you so much. Video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी सजेशन है तो कमेंट कीजिए। Thank you.